Welcome back friends. Codeigniter 4 का जो सीरीज था उसमें हम लोग ने लास्ट जो प्रीवियस जो वीडियो था उसमें हम लोग ने देखा था कि हम लोग ने देखा था कि लूप्स का के बारे में देखा था और उसमें व्हाइल, do while, for और फॉर ईच के बारे में सब कुछ देख लिया था। और डिटेल्स में आपने यदि वीडियो को नहीं देखा है तो प्रीवियस वीडियो जो है उसको ज़रूर आप देख लें। अभी जो है मैंने डेटा टाइप के बारे में मैं बोल ऑलरेडी बोल चुका था प्रीवियस वीडियो में कि इसके लिए मैं अलग से नहीं दूंगा, क्योंकि मैंने मेरा जो प्रीवियस दो वीडियो मैंने बनाया था उसमें और डेटा टाइप्स और पीएचपी का कॉन्सेप्ट के बारे में ऑलरेडी डिस्कशन किया हुआ है, तो आप उसको वीडियो को जाके आ, देख सकते हैं। डेटा टाइप के लिए उसमें पूरा डिटेल्स वीडियो बना हुआ है। तो आज हम लोग जो देखने वाले हैं एरे, इस जो वीडियो है उसमें हम लोग देखने वाले हैं array, types of array, functions, ये जितने भी आ, ये टॉपिक्स है इसको सा, सारा कवर करेंगे इसी वीडियो में, ठीक है। तो पहले मैं क्या चाहता हूँ कि फंक्शन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, इसको फर्स्ट प्रायोरिटी में रखते हैं, इसको पहले समझते हैं कि फंक्शन क्या होता है, ठीक है। फिर हम फिर जो है एरे और टाइप्स ऑफ एरे में जाएंगे तो थोड़ा इजी होगा आपको समझने के लिए। तो पहले हम लोग समझते हैं कि फंक्शन क्या होता है। फंक्शन ऐसा आप समझ सकते हैं कि फंक्शन क्या है कि फंक्शन को जो है ना एक ब्लॉक ऑफ कोड्स है, मतलब कुछ पार्टिकुलर सिंटेक्स, कुछ पार्टिकुलर टाइप का काम, मतलब कुछ काम करने के लिए या पर्टिकुलर किस सिंटेक्स को को हम लोग रन करते हैं, जिसके क्या क्या होता है कि उसको रीयूजेबिलिटी बढ़ाने के लिए कोड को, कि एक ही काम को एक ही टाइप का जो काम है, एक फंक्शन मैंने क्रिएट कर लिया। सपोज मैंने सम है, ठीक है, सम के लिए मैंने एक पैरामीटर पास कर दिया एक्स कोमा वाई, ठीक है। तो आ, मैं जब भी कुछ भी आ, सम करने का ऑपरेशन करने का रहेगा तो मैं क्या करूँगा, सिंपली इस फंक्शन को कॉल कर दूंगा, ठीक है। और सम में इस फंक्शन को कॉल करने के बाद में यहाँ पर ट्वेंटी कोमा यदि मैं टेन दे रहा हूँ तो इसका रिटर्न यदि किया करा किया हुआ रहेगा, ठीक है, रिटर्न कॉल बैक फंक्शन रहा तो ये हमेशा मुझे क्या करेगा, इसका सम करके रिटर्न कर देगा। तो ये क्या हो रहा है कि रीयूजेबिलिटी हो रहा है, मतलब कोड का रीयूजेबल हो रहा है, क्योंकि बार बार मुझे एक ही चीज़ को सेम ऑपरेशन को करने के लिए सेम टेन प्लस ट्वेंटी ऐसा या सेम कोड को कॉपी पेस्ट करने का ज़रूरत नहीं हो रहा है। जस्ट रेडी है मेरा कुछ ब्लॉक्स ऑफ कोड जो रेडी है, स्टेटमेंट रेडी है, उसको मैं क्या करूँगा, जस्ट कॉल कर रहा हूँ और वो मुझे क्या करेगा कि सेम टाइप का ऑपरेशन को वो रिटर्न करेगा। मैंने जैसे कि मैंने एग्जांपल में बताया कि सम्स के सम करने के लिए यदि मैंने एक फंक्शन क्रिएट यदि मैं कर लेता हूँ तो क्या करूँगा कि जस्ट उसको कॉल करूँगा, उसमें पैरामीटर्स में वैल्यू पास करूँगा और वो मुझे हमेशा सम का सम करके वो जो है वैल्यू मुझे दे देगा, ठीक है। तो ये ऑपरेशन होगा। इसका बेनिफिट्स क्या है कि आप एक ही, आप कम कोडिंग लिख सकते हैं, मतलब ये एक प्रोग्रामर को हमेशा लेस कोडिंग होना चाहिए कि एक ही रीयूजेबिलिटी बढ़ाना चाहिए कि एक कोडिंग इस तरह से बेसिक स्ट्रक्चर में हम लोग बनाएं जिसका हम लोग रीयूज कर सकते हैं। तो फंक्शन वही करता है एग्जैक्टली, उससे आपका जो कोड का रीयूजेबिलिटी बढ़ता है, ठीक है। फंक्शन डिफाइन करने के लिए फर्स्ट जो चीज़ है उसका नेम हमेशा आप मीनिंगफुल रखें, ठीक है। मीनिंगफुल रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। फंक्शन सेकंड जो चीज़ है, फंक्शन हमेशा क्या है कि ऑटोमेटिकली लोड नहीं होता है, उसको कॉल करना पड़ता है। जब आपको एक्शन रिक्वायर्ड होगा, जब भी होगा तो उसको जस्ट आपको कॉल करेंगे तभी वो जाके आ, काम करेगा। फंक्शन लोड के टाइम में जब भी पेज लोड हो रहा है तो फंक्शन ऑटोमेटिक कभी भी लोड नहीं होगा। यदि आप ऑन लोड फंक्शन में आप जब तक उसको कॉल नहीं करते तब तक वो कॉल अपने से नहीं होता है, ठीक है। और इसको स्टार्ट करने के लिए पीएचपी में कैसे फंक्शन को डिफाइन करते हैं, तो चलते हैं हम लोग कोड वीएस कोड में और हम लोग देखते हैं कि एक सिंपल सा फंक्शन डिफाइन करते हैं और उसको ट्राई समझने का ट्राई करते हैं कि फंक्शन को कैसे डिफाइन करते हैं और उसको कॉल कैसे करते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि जो वीएस कोड हम लोग इसमें जाते हैं और यहाँ पर ऑलरेडी रन हो रहा है। तो प्रीवियस जो था ये फॉर ईच के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, तो हम लोग इसमें क्या करता हूँ कि इसको जस्ट कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग फंक्शन के को एग्जीक्यूट करते हैं। तो क्या करना पड़ेगा कि जस्ट फंक्शन को स्टार्ट करने के लिए जस्ट मुझे कीवर्ड यूज करना पड़ेगा फंक्शन, ठीक है। फंक्शन के बाद जो नेम होगा वो यूज़र डिफाइंड फंक्शन बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यूज़र डिफाइंड फंक्शन में आपको नेम जो है वो मीनिंगफुल देना है। तो हमेशा आप एक स्टैंडर्ड फॉलो कर सकते हैं कि फर्स्ट का जो करेक्टर है वो स्मॉल से स्टार्ट होगा और हमेशा कैमल केस में होगा। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ कि आ, आ, एक फंक्शन लिखते हैं राइट, सॉरी सॉरी स्मॉल में डब्ल्यू होगा, राइट न्यू मैसेज। तो इस टाइप में आप लिखना है कि एक मीनिंगफुल नेम है, ठीक है। तो राइट न्यू मैसेज, तो ये एक मीनिंगफुल है नेम हो सकता है कि राइट का स्मॉल जो डब्ल्यू है वो स्मॉल में हो रहेगा, फिर भी फिर इसके बाद कैमल केस होगा और इसके बाद क्या करेंगे करली ब्रेस लगाते हैं। तो ये एक फंक्शन हो गया, ठीक है। तो इसमें क्या कर सकते हैं कि हम लोग कुछ ऑपरेशन वगैरह कर सकते हैं, कुछ आ, इस पर्टिकुलर जो फंक्शन हम लोगों ने डिफाइन किया कि इसमें हम लोग कुछ भी पर्टिकुलर टास्क के लिए इसको बना सकते हैं। तो अभी फिलहाल फिलहाल मैं एक मैसेज जस्ट प्रिंट करना चाहता हूँ इसके लिए समझने के लिए। तो मैं इसको लिखता हूँ hello this is my फर्स्ट फंक्शन मैं टाइप कर दिया। इसको टाइप करने के बाद में अभी मैं यदि रन करूँगा, ठीक है, इस, इस पेज को रन करता हूँ तो कुछ भी नहीं होने वाला है। क्यों? क्योंकि इसको हम लोग ने अभी तक कॉल नहीं किया है। तो फिर अभी टेस्ट करके देखते हैं क्या होता है। एट जीरो एट जीरो, और ये देखिए वाइट पेज आ रहा है, मतलब ये कॉल नहीं हो रहा है, इसको कॉल करना पड़ेगा, ठीक है। तो जस्ट मैं इसको कॉल करना बहुत ही सिंपल है, आप डायरेक्ट नीचे में इस टाइप से आपको कॉल कर सकते हैं। डायरेक्ट जो फंक्शन का नेम है ना उसको डायरेक्ट आप यदि ये करेंगे, कॉल करेंगे तो क्या होगा, ये फंक्शन कॉल हो जाएगा, ठीक है। तो अभी कॉल करते हैं इसको और देखिए this is my first function. तो इस टाइप में इसको कॉल कर सकते हैं और इसमें आप बहुत सारा ऑपरेशन भी कर सकते हैं। मैं आके जो वीडियो होगा ना उसमें कुछ हम लोग, क्योंकि हम लोग M V C framework use कर रहे हैं Codeigniter का, तो उप कॉन्सेप्ट होगा, तो इसमें मैक्सिमम जो काम है वो फंक्शन पर ही होगा। तो आपको बहुत सारा चीज़ सीखने को मिलेगा, तो आप इस वीडियो में बने रहे। और अभी तक आपने मेरे सब चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe ज़रूर कर ले, ठीक है। तो फिर हम बढ़ते नेक्स्ट जो टॉपिक था हम लोग का वो है एरे। एरे के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, एरे क्या होता है। नेक्स्ट जो हम लोग देखने वाले हैं कि एरे, तो एरे क्या होता है। एरे आप सिंपली समझ सकते हैं कि एरे क्या है कि स्पेशल टाइप का वेरिएबल ही होता है जो क्या करता है कि मल्टीपल्स डेटा को स्टोर कर सकता है, ठीक है। सपोज़ आप क्या कर रहे हैं कि आपको क्या करना है कि एक कार का लिस्ट है, मान लीजिए कि एस यू वी बहुत टाइप का कार है, मारुति सुजुकी, स्विफ्ट डिज़ायर, बहुत टाइप का कार है, कार का लिस्ट आपके पास है, या तो प्लेयर का लिस्ट है, ठीक है। तो उसको आपको क्या करना है कि स्टोर करना है कहीं पर भी, सिमिलर टाइप का डेटा है, तो आप क्या क्या कर सकते हैं, आपको क्या करना पड़ेगा कि अलग अलग वेरिएबल डिफाइंस करना पड़ सकता है। लेकिन आप क्या क्या कर सकते हैं, एरे के एरे के हेल्प से आप सिंपली उसको क्या कर सकते हैं, एक ही सिंगल जो है ना सिंगल वेरिएबल में और सारे डेटा को आप स्टोर कर, कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक बार आपको एग्जांपल के साथ समझाता हूँ कि वो कैसे एक्चुअली कैसे होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वी एस कोड में आता हूँ, इसको जो फंक्शन हम लोगों ने कॉल किया था, ठीक है, तो इसी का ही यूज करते हैं अभी फ़िलहाल के लिए, चलिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो फंक्शन है, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि एक एरे डिफाइन करता हूँ, ठीक है। तो एरे में अभी समझते हैं कि एक एरे कैसे वेरिएबल से थोड़ा अलग है, वेरिएबल्स टाइप का ही आप समझ सकते हैं, लेकिन वो वेरिएबल्स में क्या है कि एक सिंगल वैल्यू ही हम लोग स्टोर कर सकते हैं, बट इसमें क्या है कि मल्टीपल वैल्यू स्टोर कर सकते हैं। पहले भी जो मेरा एग्जांपल था, यहाँ पर आप यदि देखेंगे तो यहाँ पर फॉर ईच के लिए मैंने एग्जांपल भी दिया था कि इसमें हम लोग ये जो फॉर ईच है वो वेरी सिर्फ एरे में ही काम करता है, तो मैंने एक एरे ही क्रिएट किया। तो सिंपली यहाँ पर भी मैं और थोड़ा डिटेल्स में बताता हूँ कि एरे किस तरह से काम करता है, ठीक है। सपोज़ आपका कोई कार का एक लिस्ट है, ठीक है, सपोज़ कार्स है, ठीक है, तो आपके पास एक कार है कार वन करके, ठीक है, इसमें आप दे सकते हैं बी एम डब्लू, ठीक है, डॉलर कार टू, और इसमें आप दे दे सकते हैं टाटा का ब्रांड का कुछ है, ठीक है, वो डॉलर कार थ्री, और इसमें आपका महिंद्रा, ठीक है, महिंद्रा का है, कोई किसी कंपनी का, महिंद्रा कंपनी का है। सॉरी मैं यहाँ पर इक्वल टू दे देना भूल गया था, ठीक है। तो इस टाइप का आपका है। अभी क्या है इसका एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होने वाला है कि आपको मान लीजिए कि का इसको एक ही वेरिएबल में आप स्टोर नहीं कर सकते, क्योंकि आपको लिस्ट है, एक लिस्ट है, पूरा बड़ा लिस्ट है, मान लीजिए मोर देन वन हंड्रेड का लिस्ट है, तो इसको आप एक एक सिंगल वेरिएबल में कभी भी इतना सब डेटा को आप स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर आता है कि एरे, एरे का यूज आता है। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, with the help of array आप इसको एक सिंगल वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं। उसको कैसे करना है, ठीक है, अब इसको आप ऐसा कर सकते हैं कि आपको जस्ट एक सिंपली आपको कार्स करके एक एरे बनाना है। बनाने के बाद में उसको यहाँ पर पीएचपी में डिफाइन के आ, करने के लिए, मतलब एक एरे को डिफाइन करने के लिए आप सिंपल लिखते हैं एरे एरे, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इसका जो वैल्यू है ना बी एम डब्ल्यू, इसको मैं जस्ट कॉपी करके बी एम डब्ल्यू और टाटा और महिंद्रा, ये तीन ब्रांड है, तो ये तीनों ब्रांड को मैंने कर लिया। अभी मैं इसका वैल्यू को रिट्राइव भी बहुत ईजिली से कर सकता हूँ, ठीक है। किसे, क्यों, क्योंकि देखिए अभी एरे किस तरह से होता है, आ, थोड़ा समझते हैं इसमें। एरे यदि मैं यहाँ पर एक नया नया स्लाइडर ऐड कर लेता हूँ, न्यू स्लाइड ऐड कर लेता हूँ, ठीक है, और ये जो है इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग थोड़ा समझने का ट्राई करते हैं कि एरे का जो वैल्यू वो कैसा काम करता है, ठीक है। अब जब वैल्यू कुछ भी एरे में आप जब स्टोर करते हैं तो इस टाइप का इमेजिनेशन कर सकते हैं, आप समझ सकते हैं सिंपल। ये जो स्टार्ट होता है ना जीरो इंडेक्स से स्टार्ट होता है, zero one two three and four, ठीक है। ये फर्स्ट वाला जो है ना वो जीरो इंडेक्स में हमेशा रहेगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि यहाँ पर मान लीजिए टाटा का कोई कार है, टाटा ब्रांड है, सोचिए टाटा, और कोई भी और एक ब्रांड है, डब्लू और भी कुछ कुछ है, ठीक है। तो मुझे सिंपली टाटा को यदि फाइंड करना है, ये एक एरे है, डॉलर कार जो है कार इक्वल टू, तो ये सिंपल एक एरे है। तो मैं इसको फाइंड करूँगा तो सिंपल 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 तरीका से कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे इसका इंडेक्स पता है, ठीक है, सबका इंडेक्स मुझे पता है। तो मैं इजीली किसी भी एरे से किसी का भी वैल्यू भी इजीली रिट्राइव कर सकता हूँ। और वो भी क्या है कि एक सिंगल जो वेरिएबल्स है ना उसमें मैंने स्टोर कर लिया। तो बहुत ईजी तरीका से आपका जो काम है, वो टास्क है, वो बहुत फास्ट हो जाएगा और आप इजी तरीका से कर सकते हो। और एरे का यूज करने का और भी बड़ा, बहुत बड़ा डिसर, बहुत बड़ा एडवांटेज है कि आपको बहुत टाइप का एरे का फंक्शन मिल जाता है, इनबिल्ट फंक्शन मिलता है बहुत सारा का, जिसके अकॉर्डिंग आप बहुत सारा कुछ कर सकते हैं। एरे का सॉर्टिंग कर सकते हैं, एरे से कुछ डेटा फाइंड करने का रहेगा तो वो आप इजी तरीका से कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। तो एरे का बहुत सारा एडवांटेज है जो वो आगे चलकर जब हम लोग भी कोऑर्डिनेटर का मेन काम करेंगे, कुछ सिंपल प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे या ये करेंगे, तो उसमें मैं वो डिटेल्स में आपको बताऊँगा कि कैसे ये सब का हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग देखते हैं कि एरे को मैंने तो डिफाइन कर दिया, अभी इससे रिट्राइव वैल्यू को फाइंड करके भी देखते हैं कि मुझे सिर्फ बी एम डब्ल्यू का जो वैल्यू है वो मुझे चाहिए, तो हम लोग कैसे ले सकते हैं। तो सिंपल में हम लोग इको करेंगे, ठीक है,
তোকে পাস করাতে হবে মানে
इको और या जीरो इंडेक्स मैं कर रहा हूँ, तो डॉलर कार और इसका जीरो इंडेक्स पास करता हूँ।
আইটেম ডট ওইটা ওইখানে গিয়ে লিখতে হবে তোমার প্রপস ডট
करने के बाद में मैं इसको रन कर रहा हूँ,
সেই কিটা ওখানে লিখতে হবে প্রপস ডট ইমেজ বলে কিছু লিখে
तो आप देखिएगा B M W, B M W आ गया, क्योंकि ये जीरो इंडेक्स पर है। मैंने जैसे बताया जीरो वन टू इस टाइप में ये रन करता है, ठीक है। अभी मुझे सिंपल सिंपल टाटा चाहिए, ठीक है, तो टाटा चाहिए तो मैं क्या करूँगा, वन इंडेक्स पास कर दूँगा,
আইটেমের মধ্যে কিছু ঢুকছে নাকি আদৌ
वन पास कर दिया। और महिंद्रा चाहिए तो सिंपल थ्री मैं पास कर, सॉरी टू पास कर रहा हूँ, ठीक है, तो महिंद्रा मिल जाएगा। तो इस तरह से आप एरे से वैल्यू भी ईजिली निकाल सकते हैं, रिट्राइव कर सकते हैं। जब भी आपको जब भी ज़रूरत पड़ेगा एज फॉर योर रिक्वायरमेंट, आप किसी भी किसी का भी वैल्यू आप निकाल सकते हैं आराम से, ठीक है। तो ये हो गया एरे। एरे के बाद में होप आपको तो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट जो है हम लोग टाइप्स ऑफ एरे जानना चाहते हैं कि कितने एरे एक्चुअली कितने टाइप्स का होता है, ठीक है। जिसे मैंने यहाँ पर लिखा था कि टाइप्स ऑफ एरे जो है वो तीन टाइप का होता है, इंडेक्सेड एरे होता है, एसोसिएटिव और मल्टी डायमेंशनल एरे। ये थ्री तीन टाइप के एरे होते हैं, ठीक है। इंडेक्सिंग एरे किसको बोलते हैं? इंडेक्सिंग एरे तो ऑलरेडी हम लोगों ने डिफाइन कर लिया। यदि आप उसका कोई की नहीं डिफाइन करते तो वो सिंपली इंडेक्सिंग एरे ही हो जाता है, ठीक है, पीएचपी में। तो यहाँ पर हम लोगों ने इसका कोई की नहीं डिफाइन किया। यदि मैं इसको प्रिंट आर करता हूँ, आप देखिए सिंपल मैं क्या कर रहा हूँ कि इसका प्रिंट आर कर रहा हूँ, प्रिंटर कार्ड्स किया और एंड इको प्री कर देते हैं, प्री मतलब प्रीटिफाई थोड़ा सा करते हैं इसको और देखते हैं। एंड ये देखिए जीरो वन टू, ये सिंपल एक इंडेक्सिंग एरे है जिसका आ, जिसका वैल्यू आप देखें, मैंने जैसे बोला था कि जो भी एरे हम लोग डिफाइन करते हैं बाय डिफ़ॉल्ट वो जीरो इंडेक्स से स्टार्ट करते हैं, तो ये आप इससे भी पता कर सकते हैं प्रिंट आर करके। तो जीरो वन एंड टू ये सारे जो इंडेक्स है ना, ये इंडेक्सिंग एरे, इस टाइप का एरे को इंडेक्स इस इंडेक्सेड एरे बोलते हैं, ठीक है। अभी सिंपल, अभी जो सेकंड है कि एसोसिएटिव एरे किसको बोलते हैं, ठीक है, ये एसोसिएटिव एरे किसको बोलते थे। एसोसिएटिव एरे भी बहुत सिंपल है, जिसमें आप क्या करेंगे, की एंड वैल्यू का पेयर होता है, जिसमें आप की भी डिफाइन करेंगे उसका वैल्यू भी डिफाइन करेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं इधर एक एरे डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है, इसको मैं कमेंट कर रहा हूँ। कमेंट करने के बाद में एक सिंपल सा मैं क्या कर रहा हूँ कि एरे एक डिफाइन कर दे रहा हूँ, ठीक है। सपोज़ एक कुछ भी एक इंस्टीट्यूट है जिसमें कुछ वेरियस टाइप का लोग है जिसका एज एज जो है ना वो अलग अलग है, तो मैं क्या कर रहा हूँ उसमें एक एरे डिफाइन करता हूँ। किस तरह से करते हैं मैं बताता हूँ। इस टाइप में जस्ट सिंपल एरे करना है, ठीक है। इसमें क्या कर रहा हूँ, राज जो है वो ट्वेंटी एट का है, रवि नाम का एक लड़का है जिसका जो इंस्टीट्यूट में काम करता है उसका थर्टी इयर्स का है, और राहुल नाम का एक लड़का जो है, ठीक है, उसका ट्वेंटी फाइव है, एंड और भी जो बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है। और जॉन करके है, जॉन मान लीजिए मैं सपोज मान लेता हूँ उसका फोर्टी फाइव है, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करते कर रहे हैं दोस्तों, आप सिंपल देखिए एक चीज़ कि मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, इसका की जो है ना राज, तो की मैं डिफाइन कर रहा हूँ, इसका वैल्यू भी डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस टाइप का एरे को हम आप क्या बोलेंगे कि एसोसिएटिव एरे बोलेंगे, ठीक है। इसको आप प्रिंट आर करके देखिए कि थोड़ा सा अलग टाइप का आएगा। इसमें की जो आपको मिल रहा था जीरो इंडेक्स करके, वो इसमें अभी क्या आने वाला है आप खुद ही देख लीजिए, ठीक है। और मैं थोड़ा इको जो है प्री है उसको मैं स्टार्ट कर देता हूँ। और ये देखिए इसका जो ये जो एरे है ना, इसमें आप देखिएगा कि ने राज, रवि और राहुल, इसका की अलग है, मतलब कुछ इंडेक्सिंग नहीं है, इंडेक्स मतलब जीरो वन टू इस टाइप का नहीं आ रहा है। इसमें की वैल्यू मैंने दोनों ही डिफाइन किया और एग्जैक्ट वैसे ही आ रहा है। तो मैं चाहूँगा कि एरे राज जो है, राज का कितना एज है, तो मैं सिंपल इस तरह से ये कर सकता हूँ। और ये जो ये ये जो एरे है इसमें क्या करूँगा कि राज में पास कर दूँगा। कैसे करना है, सिंगल कोट या डबल कोट आप दे सकते हैं, ठीक है। और तो मैं प्रिंट आर के जगह में, क्योंकि प्रिंटर रिक्वायर्ड नहीं है यहाँ पर, प्रिंट आर से भी कर सकता था, लेकिन मैं इको कर रहा हूँ और ये मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ राज, और आप देखेंगे कि ट्वेंटी एट, ठीक है। तो ये ट्वेंटी एट आ रहा है। अब थोड़ा मैं जूम थोड़ा जूम कर देता हूँ पेज को, तो आपको ये समझ में आएगा, ये ट्वेंटी एट आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप किसी का भी वैल्यू, रवि का आप चाहेंगे तो रवि का जो एज है ना वो आप आराम से निकाल सकते हैं। और ये देखिए थर्टी। तो आई होप आपको एसोसिएटिव एरे अच्छा से समझ में आ, आ गया होगा। ये दोनों ही यदि आपको अच्छा से समझ के आ गया है तो कमेंट सेक्शन में बताएँ कि हाँ मुझे अच्छा से समझ में आ चुका है, तो मुझे समझ में आएगा कि मैं जो आपको इतना मेहनत से ट्यूटोरियल बना रहा हूँ वो आपके काम, किसी का काम के आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो यहाँ तक तो कंप्लीट हो गया। फिर नेक्स्ट जो है हम लोग associative array, multi dimensional array sorry देखने वाले हैं, ठीक है। तो मल्टी डायमेंशनल एरे क्या होता है, मल्टी डायमेंशनल एरे ऐसा आप समझ सकते हैं कि एक यहाँ पर तो हम लोग ने दो सेपरेट सेपरेट एरे हम लोग ने देखा था, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, एक एरे के अंदर में और एक एरे, और इस टाइप का आप समझ सकते हैं, उसको मल्टी डायमेंशनल एरे कर सकते हैं सिंपल भाषा में। बहुत ही मैं हर चीज़ को मैं तोड़ के पूरा सिंपल भाषा में आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाने का कोशिश कर रहा हूँ, जिससे आपको ईजी आसानी से समझ में आए, ठीक है। तो मैं मल्टी डायमेंशनल एरे क्या करता हूँ, एक डिफाइन करके देखता हूँ, ठीक है। आ, तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि एक एरे लेता हूँ। तो अभी हम लोग देखने वाले हैं मल्टीपल डायमेंशनल एरे। तो मैं क्या करता हूँ, ये दो डायमेंशन दो एरे जो है ना, तो इसको ही सिंपल मैंने क्या बोला कि मल्टी डायमेंशनल एरे क्या होता है कि एरे में एरे, मतलब एक ही एरे के अंदर में और भी नेस्टेड एरे है, तो उसको आप सिंपली बोल सकते हैं कि मल्टी डायमेंशनल एरे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ कि एक डेटा करके एक एरे ले रहा हूँ, ठीक है, और इक्वल टू एरे, एरे करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, एरे करने के बाद मैं सिंपल क्या कर रहा हूँ, ये दो एरे है ना, तो हाँ मैं क्या कर रहा हूँ, ये दो दो एरे को कॉपी करके पेस्ट कर दे रहा हूँ, तो अभी जाके ये मल्टी डायमेंशनल एरे क्रिएट हो जाएगा। सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, आप समझ सकते हैं। बाद में जो हम लोग प्रोजेक्ट करेंगे तो उसमें और भी आप डिटेल्स में समझ सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसका कोई की नहीं दे रहा हूँ, तो और एक आपको मैं मैजिक मैजिक दिखाऊंगा कि कैसे ये एक्चुअली एरे काम करता है, और भी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा मैं इसको सजा देता हूँ ताकि अच्छा लगे देखने में, सुंदर लगे। ओ सॉरी, ठीक है, और ठीक है, ये दो एरे में एरे ले लिया, ठीक है। तो जस्ट मैं प्रिंट इसको करता हूँ, प्रिंट आर, मुझे लग रहा है कुछ मिसिंग हो गया यहाँ पर, और एंड प्रिंट आर करता हूँ, print R and dollar data echo pre, इसको मैंने कर दिया। एंड अभी देखते क्या होता है, ठीक है। तो थोड़ा छोटा करता है, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो गया। तो आप एरे में एरे इसको इस टाइप का एरे को बोलते हैं मल्टी डायमेंशनल एरे, जिसमें आप देखेंगे कि जैसे कि मैंने की नहीं डिफाइन किया था, मैंने फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम ही बोला था कि यदि आप हम लोग कोई किसी एरे का की यदि डिफाइन नहीं करते तो वो इंडेक्स ऐसे इंडेक्सिंग एरे जीरो से स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो दो हम लोग के एरे डिफाइन किए थे इसका मैं हम लोग ने कोई की नहीं दिया था, तो ये देखिए कि जीरो वन टू करके ये दो एरे ऑलरेडी हो गया। इस टाइप के एरे को हम लोग मल्टी डायमेंशनल एरे कहते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग एरे का आप आई होप दोस्तों आप लोग को समझ में आ गया होगा एरे का कॉन्सेप्ट में। इतना ही डिटेल्स में जा सकते हैं क्योंकि ये Codeigniter का ट्यूटोरियल है, तो हम लोग ज़्यादा डीप में नहीं जा सकते, ठीक है। मल्टी डायमेंशन एरे कंप्लीट हो गया। फंक्शन ऑलरेडी हम लोग ने देख लिया था। अभी इंपॉर्टेंट फंक्शन कुछ देखते हैं कि एरे का जो इम्पोर्टेंट कुछ फंक्शन है वो मैं कुछ आपको बताता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए मैं डायरेक्ट क्या करता हूँ, लिख देता हूँ कि क्या क्या इंपॉर्टेंट फंक्शन है, वो आप पढ़ सकते हैं डिटेल्स में। और थोड़ा बहुत मैं सिर्फ एक्सप्लेनेशन करने के बाद हम लोग इस इस Basic Concept का जो पार्ट है उसको यहीं पर एंड करेंगे कुछ टाइम में, ठीक है। तो आप बने रहे वीडियो में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। होप फ्रेंड आपको multi dimensional concept, multi dimensional array का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा एरे के बारे में। अभी हम लोग, मैंने जैसे बताया था कुछ इंपॉर्टेंट जो फंक्शन है एरे का फंक्शन है, ये ये सब है जो आपको every each and every project में यूज होगा ही। जो आप डिटेल्स में, आ, मेरा डिटेल्स का जो एरे का एक सीरीज़ आएगा उसमें आप देख सकते हैं, और इसके रेफरेंस के लिए आप पीएचपी का ऑफिशियल जो डॉक्यूमेंट है उसमें भी आप देख सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एरे मर्ज जो है <clears throat> वो क्या करता है, दो एरे को मर्ज करता है। <clears throat> सॉरी, एरे पुश क्या है, एरे से आप यदि कोई भी डेटा है, मान लीजिए ये वाला यदि मैं प्रिंट करता हूँ, एरे मर्ज के बारे में ये पांच जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट फंक्शन है एरे का जो आपको आना चाहिए, ठीक है। एरे मर्ज के बारे में थोड़ा मैं डिटेल्स में बता देता हूँ। एरे मर्ज क्या करता है कि यदि मैं इस को रन कर, कर रहा हूँ, ये फंक्शन को यदि रन करता हूँ तो इसमें आप देखेंगे तीन आइटम है ऑलरेडी, ठीक है। इस टाइप का आपको दो एरे है तो उसको एक साथ में यदि कंबाइन करना चाहते हैं तो आपको एरे मर्ज यूज करना पड़ेगा, ठीक है। अभी एरे पुश क्या क्या करता है, एरे पुश सपोज सिंपली बहुत ही ईजी है। इस एरे में आप कोई भी नया आइटम यदि ऐड करना चाहते हैं तो वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एरे पुश का यूज करेंगे, ठीक है। अभी एरे पॉप का क्या यूज है कि इस, इस एक एरे से आपको ऐसा रिक्वायरमेंट है कि कोई भी आइटम को रिमूव करना है तो आप सिंपली पॉप करेंगे तो उस का इंडेक्स पास करने के बाद में क्या होगा कि वो आइटम जो है उस एरे से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया। और एरे रिवर्स क्या है, एरे रिवर्स क्या करता है कि कोई भी एरे है, मान लीजिए ये जो एरे है इसका आइटम को आप रिवर्स करना चाहते हैं, मतलब आगे रिवर्स करना चाहते हैं तो ये आपको काम में आता है, ठीक है। एरे स्लाइस क्या है कि एक बड़ा सा एरे है उसमें कुछ आ, उसका मिडिल से आप कुछ आ, कुछ पर्टिकुलर आइटम्स को या एरे का आइटम्स जो है उसको आप हटा कर रिमूव करके कुछ और भी नई न्यू रिप्लेस करके नया आइटम डाल ऐड करना चाहते हैं तो वहाँ पर एरे स्लाइस का यूज करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंस है। और भी एरे का बहुत सारा इंपॉर्टेंट फंक्शन है तो मैं इसके लिए एक सेपरेट सीरीज़ बना दूंगा जिसमें आप पूरा देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग का ट्यूटोरियल जो है Basic Concept का यहाँ पर ख़त्म हो गया। Array to string, string to array जो है ये हम लोग नेक्स्ट जो वीडियो होगा हम लोग का जो बेसिक ये का रहेगा नेक्स्ट जो होगा उसमें हम लोग देखने वाले हैं। और क्योंकि ये बहुत ही यूजफुल है और बाद में यूज होगा ही, तो मैं इसको अभी इस वीडियो को और लंबा नहीं करना चाहता हूँ। Array to string, string to array हम लोग हर जगह यूज करेंगे, जब लाइव प्रोजेक्ट में करेंगे या छोटा सा भी कुछ काम करेंगे कुछ प्रोजेक्ट में, तो इसको हम लोग में हम लोग डिटेल्स में देखने वाले हैं। तो इस सीरीज़ को यहीं पर ख़त्म करते हैं Basic Concept का जो पार्ट थ्री तक हो गया। होप आपको का, का समझ में आया होगा। ये एक्चुअली Codeigniter का ही था, लेकिन मैंने थोड़ा डिटेल्स में बताने के लिए थोड़ा वीडियो को लंबा कर दिया, कॉन्सेप्ट भी क्लियर करते चला जा रहा हूँ, और जिससे आपको कुछ भी प्रॉब्लम ना हो। आपको किसी तरह तरीका से कहीं पर भी कुछ एरर्स आ रहे हो या किसी टाइप का कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप ज़रूर से ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं ट्राई करूंगा एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई करने के लिए। और सीरीज़ में बने रहने के लिए आपको धन्यवाद। और आप अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
Fearless.